Hello students, welcome to our channel Padho India. आज अपने इस वीडियो में हम करेंगे क्लास फर्स्ट की इंग्लिश की वर्कशीट नंबर 27 और इसमें हम करेंगे ग्रामर का काम। चलिए शुरू करते हैं इस वर्कशीट को सॉल्व करना। क्वेश्चन नंबर वन देखिए, colour the odd one out. बच्चों यहाँ पर हर ग्रुप में आपको कुछ वर्ड्स और उनकी पिक्चर्स दे रखी हैं, आपको उनमें से सबसे अलग साउंड वाले अक्षर को पहचान करके उस पर कलर करना है। देखिए पहले में स्लीप, शीप और जीप, ये तीनों एक ही साउंड वाले शब्द हैं, तो सबसे अलग है इसमें कार, हमने इसमें कलर कर दिया है। नेक्स्ट देखिए bell, cat, mat, rat. Cat, mat, rat ये सभी राइमिंग वर्ड्स हैं, इनमें सबसे अलग वर्ड है बेल, तो हमने बेल में कलर कर दिया है। चॉप, मॉप, पॉप, हॉट, इसमें चॉप, मॉप और पॉप ये तीनों राइमिंग वर्ड्स हैं, सबसे अलग वर्ड है हॉट, तो हमने हॉट में कलर कर दिया है। फिर देखिए मैप, बीप, स्नैप, कैप, इनमें बीप वर्ड है सबसे अलग राइमिंग साउंड वाला, तो हमने बीप वाले वर्ड में रंग भर दिया है। जैम, क्लैम, विंग, रैम, इसमें विंग वर्ड सबसे अलग है, तो हमने इसमें कलर कर दिया है। क्वेश्चन नंबर टू देखिए, complete the words and draw the pictures, also colour the rainy day seen below. बच्चों अब यहाँ पर आपको कुछ वर्ड्स दे रखे हैं, इनको देख करके आपको यहाँ पर इन वर्ड्स को पूरा करना है और इनके सामने आपको इनके ड्राइंग या पिक्चर्स भी बनानी है। जैसे पहला वर्ड है रेन, बारिश, ये ड्राइंग बना दी हमने रेन की। दूसरा वर्ड है वाटर यानी पानी, हमने यहाँ पानी बना दिया। तीसरा है अम्ब्रेला, छाता, उसकी पिक्चर यहाँ बना दी है। बूट्स, जूते, उसकी पिक्चर यहाँ बना दी। फ्रॉग, मेंढक, मेंढक की पिक्चर यहाँ बना दी। रेनकोट, रेनकोट की पिक्चर यहाँ बना दी। आप भी इनको देख करके अपनी अपनी वर्कशीट में इनको बना लेंगे। फिर बच्चों यहाँ पर एक rainy day दिया गया है, बारिश का चित्र, आप इसमें अपनी इच्छा के अनुसार मनपसंद प्यारे प्यारे रंग भर लीजिए। क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए, choose and draw the things that fly in the sky. बच्चों इन चीज़ों में से आपको उन चीज़ों को चूज़ करना है जो कि आसमान में उड़ती हैं और फिर जो नीचे चित्र दिया गया है उसमें आपको इन्हें बनाना है। शिप यानी जहाज़ आसमान में नहीं उड़ता तो हम इसे नहीं लेंगे। बलून, गुब्बारे हवा में उड़ते हैं, हमने इसको ले लिया। स्पैरो, चिड़िया आसमान में उड़ती है, हम इसका भी चित्र बनाएंगे। बाइसिकल आसमान में नहीं उड़ती, हम इसको काट देंगे। अब कुछ और चीज़ें देखते हैं। एरोप्लेन आसमान में उड़ता है, हम इसका भी चित्र बनाएंगे। डॉग, कुत्ता आसमान में नहीं उड़ता। हेलीकॉप्टर आसमान में उड़ता है, हम इसका चित्र बनाएंगे। टॉफ़ी आसमान में नहीं उड़ती, हम इसका चित्र नहीं बनाएंगे। तो बच्चों ये देखिए, इस चित्र में हमने उड़ने वाली चीज़ों के एरोप्लेन, बैलून्स यानी गुब्बारे, स्पैरो चिड़िया और हेलीकॉप्टर, इनके चित्र बना दिए हैं। ये चीज़ें आसमान में उड़ सकती हैं।
क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, read the following lines and answer the questions. अब आपको इन लाइंस को पढ़ना है और क्वेश्चंस के आंसर देने हैं। Tom is a good boy. Tom एक अच्छा लड़का है। He loves to eat fruits. उसे फल खाना पसंद है। He likes apple and mango. उसे सेब और आम पसंद हैं। His father gives him a box of nuts. उसके पिताजी ने उसको नट्स का एक बॉक्स दिया। नट्स बच्चों कहते हैं मूंगफली के दानों को। अब क्वेश्चन के आंसर्स करते हैं। What is the name of the boy? लड़के का क्या नाम है? लड़के का नाम है Tom. What does he love to eat? उसे क्या खाना पसंद है? उसे फल खाना पसंद पसंद है। हम लिखते हैं fruits. Which fruits does he like? उसे कौन से फल पसंद हैं? Apple and mango. What does his father give him? उसके पिता ने उसको क्या दिया? उसके पिता ने उसको मूंगफलियों का एक बक्सा दिया, a box of nuts. Question number five देखते हैं, match the pictures with the describing words. अब बच्चों यहाँ पर कुछ वर्ड्स के मैच करने के लिए पिक्चर्स दे रखी हैं और आपको इन वर्ड्स से मैच करना है। इसको हम मैच करेंगे बिग यानी बड़ा से, क्योंकि यह एक बड़ी चीज़ है। यह छोटी चीज़ है तो इसको हम स्मॉल से मैच करते हैं। घोड़ा तेज़ दौड़ता है, फास्ट, इसको हम तेज़ यानी फास्ट से मैच कर देंगे। कछुआ स्लो है, धीरे दौड़ता है, धीरे चलता है, तो इसको हमने स्लो से मैच कर दिया। अब देखिए यह एक उदास चेहरा बना हुआ है, इसको हम सैड यानी उदास से मिला देंगे। आप भी इनको।